राजो का घर 1950s के ब्लाक और वाइट फिल्मों की याद दिलाता था एक छोटा सा कमरा जिसमें एक पैरलाइस्ट बाप, एक खास्ती वी मा और एक बिन ब्याही बेहन सोफे पे खिले हुए स्प्रिंग और चट से 24 आर्ज रनिंग वाटर मा स्कूल से रिटायड थी और ज्यादा तर टायड रहती थी बाप किसे जमाने में पोस्ट मास्टर थे पर आलेस्स के बाद बाड़ी आधी बंद हो गई और सालरी पूरी और बेहन 28 के हो गई है कमो मारूती 800 मांगते हैं दहेज में अरे तु पड़ेगा लिखेगा नहीं तो शादी केसे होगी इसकी बिंदी लीजे ने हाँ जी थैंकि पता है तुझे बिंदी बारा रुपे किलो हो गई है और गोभी दसकी लूट मची है सारे देश में और उस पर तेरी ऐसी ऐसी चिथिया आएंगी कॉलेज से तो बता हम खाएंगे क्या मा पनीर लेंगे पनीर तो बेटा कुछ दिनों में इत्ती इत्ती थैलियों में सोनार की दुकान पर विखेगा पनीर दो ने बस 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 बाद तो रहने दिना भी क्या ठीक है बाई चुपो जाती हो यह अच्छा है बच्चों के लिए कमाओ नोकरानी की तरह काम करो औ और उसके बाद मौनवरत रख लो अले घर की समस्या है तो बेटे को नहीं बताऊंगी तो और किसे बताऊंगी उसके दोस्तों को ए राजू बड़ी दुविदा थी दोस्त को संभालते कि दोस्त की मा की आसू पोंचते फिर हमने सुचा हाटाओ यार मडर पनीर पर कॉंसेट्रेट करो इनकी एकजीमा की क्रीम भी अब पच्पन रूफे क्या दिये और रोटी दू बटा ने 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 बड़ गया पेड़ गया बेंडी बारा रुपे की को भी दसके कम से कम खाना ओफर दो किया तेरे भुकड बाप जैसा नहीं तेटलर कुरेशी तेरी मातों मज़ा तेरेसा है फूजली वाली रोटी खिला रही थी , मांूनेका decipher कि ए और अठा यह छछ़दी है चोड़े तुम्हें क्या जड़ा कर रहे हु भुक लगे यार काी बाहर जाते है क्हाना खाझने के लिए मसह देख है पासे क्या इसकी मधर टेहसे देगी वोई खाना खाने के लिए पैसे लगते है युनिफर्म लगते है युनिफर्म